जय हिंद, नमस्कार, this is Bk Mishra और आप देख रहे हैं Bk Mishra Educational. तो बिल्कुल बिहार बोर्ड 2024 exam को ध्यान में रखते हुए ये हम social science का क्वेश्चन ये सेट नंबर तीन लेके आ गए हैं आपके साथ में। अगर इससे पहले दो नहीं देखें तो देख लीजिएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं। एंड I hope कि आप लोग मज़ा लिए होंगे और क्वेश्चन का एंजॉय भी अच्छा खासा किए होंगे, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन इसमें होने वाले हैं अड़तालीस, लेकिन अकॉर्डिंग टू रूल के अनुसार हमें ओनली ट्वेंटी क्वेश्चन का ही आंसर करने हैं। तो पहला जो क्वेश्चन हमारे पास है वो ये इस प्रकार है, संघ राज्य की विशेषता नहीं है, लिखित संविधान, शक्तियों का विभाजन, इकहरी शासन व्यवस्था या सर्वोच्च न्यायपालिका। तो शासन व्यवस्था की कौन सा है जो नहीं होना चाहिए, तो वो बिल्कुल सही है, तो वो है इकहरी शासन व्यवस्था। ठीक है, नंबर सेकंड क्वेश्चन पे आ गए हम लोग, और सेकंड नंबर क्वेश्चन भी हमसे बहुत ही अच्छे तरीके से वाकिफ भी हैं आप लोग, और आपके सामने कुछ इस प्रकार से रहेगा। नंबर सेकंड क्वेश्चन, संघ सरकार का उदाहरण है कौन सा? मतलब संघ सरकार का उदाहरण इसमें कौन है? अमेरिका है, चीन है, ब्रिटेन है, इनमें से कोई नहीं है। तो संघ सरकार का जो उदाहरण है ना, वो संघ सरकार मतलब वहाँ पे प्रधानमंत्री नहीं राष्ट्रपति चुने जाते हैं, और वन एक ही है अमेरिका। vvi question है, वायरल क्वेश्चन है, रट्टा मार लीजिएगा। बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? मोरारजी देसाई, नीतीश कुमार, इंदिरा गांधी, जयप्रकाश नारायण। तो बिहार में संपूर्ण क्रांति का जो नेतृत्व करने वाले थे वो कोई और नहीं थे, बल्कि वो थे जेपी, जिसको आप लोग जयप्रकाश नारायण अर्थात ऑप्शन नंबर डी को यहाँ पे लॉक करेंगे। साथ ही कहना ये चाहेंगे कि अगर चैनल पर मुझे बिल्कुल पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, क्योंकि इससे फ़ायदा, इससे सस्ता कहीं कुछ और मिलने वाला नहीं है। तो लोकतांत्रिक व्यवस्था ने निम्नलिखित में से किस मुद्दे पर सफलता पाई है? राजनीतिक असमानता को समाप्त कर दिया, लोगों के बीच टकरावों को समाप्त कर दिया, या बहुत बहुमत समूह और अल्प समूह के साथ एक जैसा व्यवहार करता है, या समाज की आखिरी पंक्ति में खड़े लोगों के बीच में आर्थिक पैमाना कम कर दिया है। तो लोकतांत्रिक व्यवस्था किस मुद्दे पे सफलता पाई है, यही चीज़ आपको बताने हैं। तो वो है कोई और नहीं बल्कि तीसरा नंबर को लॉक करेंगे सी को, बहुमत समूह और अल्प समूह के साथ एक जैसा व्यवहार करना सिखा दिया है। ना तेरा ना मेरा, सब है हमारा। ठीक है, तो अब चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग फाइव के साथ यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। फाइव नंबर क्वेश्चन थोड़ा सा धुंधला दिख रहा होगा, बट don't worry, हम पढ़ के इसको क्लियर कर देते हैं, उसके बाद सब कुछ साफ हो जाने वाला है। सुदूर संवेदी उपग्रह का प्रयोग किसके लिए होता है? सुदूर संवेदी उपग्रह का दूरसंचार के लिए, मौसम विज्ञान के लिए, संसाधनों की खोज के लिए या दूरदर्शन के लिए, किसके लिए हो सकता है? तो बिल्कुल सही है, संसाधनों के खोज के लिए प्रयोग होता है किसका? संवेदी उपग्रहों का प्रयोग। नंबर छः क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सा भूकंप का सर्वाधिक संवेदनशील नगर है? देहरादून, रांची, हैदराबाद, चेन्नई। मतलब सबसे ज़्यादा संभावित भूकंप कहाँ पे आने की संभावनाएं होती है, सबसे ज़्यादा भूकंप किधर आती है? तो सबसे ज़्यादा भूकंप जो आती है ना कहीं और नहीं बल्कि आपका चेन्नई तमिलनाडु में आती है।
नंबर सेवन क्वेश्चन हमारे सामने ये रहेगा, निम्न में से किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है? पंजाब को, केरल को, बिहार को, दिल्ली को। तो पिछड़ा राज्य की संज्ञा किसे दी जाती है? तो पिछड़ा राज्य की संज्ञा जो दी जाती है वो अपना बिहार ही है, किसी और को मत मारिएगा जब ऑप्शन में आपके साथ आपका बिहार हो। ये क्वेश्चन बाबू बिल्कुल रट्टा मार क्वेश्चन है, वायरल क्वेश्चन है, हर साल पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन। भारत का वित्तीय वर्ष कब से कब तक मनाया जाता है? तो कल के सेट में भी ये क्वेश्चन था, आज के सेट में भी है, मतलब वायरल क्वेश्चन है। एक अप्रैल से इकतीस मार्च कल के सेट में भी था। नेक्स्ट, काउंट काबूर को विक्टर एमेनुएल ने किस पद पर नियुक्त किया था? सेनापति, फ्रांस का राजदूत, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री। काउंट काबूर ने विक्टर एमेनुएल को किस पद पर नियुक्त किया था? बिल्कुल राजधानी की कॉपी आपका कहीं छूटेगा नहीं, उसको मजबूती से पकड़ के रखिएगा, क्योंकि छूट गया तो समझ लो कि छूट ही गया। तो वो है प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किए थे। बिल्कुल राजधानी का कॉपी मैच करिएगा, सब कुछ मिलेगा। नेक्स्ट, रक्त एंड रक्त एंड लॉ का नीति किसने अवलंबन किया था? मेजनी, हिटलर, बिस्मार्क, विलियम प्रथम। कौन थे? तो वो थे बिस्मार्क, जिसने लक, रक्त और लौह का नीति बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आ गया, ग्यारहवा, साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था? रूस में, जापान में, चीन में, क्यूबा में। तो साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था? बिल्कुल रसिया में, अर्थात रूस में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन बारहवां है, बोल्शेविक क्रांति कब हुआ था? फरवरी उन्नीस सौ सत्रह, नवंबर उन्नीस सौ सत्रह, अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह, सितंबर उन्नीस सौ पाँच। कब हुआ था बोल्शेविक क्रांति? जी बिल्कुल सही है। चलिए लॉक कर देते हैं, नवंबर उन्नीस सौ सत्रह, अर्थात बी वाले ऑप्शन को लॉक करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है, काटी तापीय विद्युत परियोजना किस जिला में स्थापित है? पूर्णिया में, सिवान में, मुजफ्फरपुर में, पूर्वी चंपारण में। तो कहाँ है काटी तापीय विद्युत परियोजना? काटी तापीय विद्युत परियोजना कहाँ पे है? तो चलिए लॉक करते हैं अब इसको भी हम लोग। तो वो है मुजफ्फरपुर में, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदहवां हमारे पास, रेल वर्कशॉप कहाँ है? जमालपुर में है, भागलपुर में, मुंगेर में, पटना में। तो रेल वर्कशॉप जो है ना वो कहाँ है? तो वो है जमालपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन कल का भी ये पूछा हुआ था और आज का भी ये कुल मिलाकर वायरल क्वेश्चन है। सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? समुद्र में भूकंप, मैदानी क्षेत्र में भूकंप, पर्वत पर भूकंप, इनमें से कोई नहीं। तो सुनामी का मुख्य कारण जो है ना, वो सुनामी का मुख्य कारण कोई और नहीं है बल्कि समुद्र में भूकंप के कारण आता है। सुनामी जब भी आता है तो समुद्र में ही आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलहवां है, सुखाड़ क्या है? प्राकृतिक आपदा है, मानव जनित आपदा है, सामान्य आपदा है, इनमें से कोई नहीं। अब सोचिए, बाढ़ सुखाड़ जो है, कोई आदमी चाह के ना बाढ़ मंगा सकता है ना सुखाड़ मंगा सकता है। तो जब आदमी चाह के भी कुछ ना कर पाए उसको प्राकृतिक कहते हैं, जबकि बम फोड़ देना, कहीं पे गोली चला देना, कहीं पे कहीं पे कुछ कर देना, दंगा फसाद आदि आदि, ये मानव जनित आपदा है। तो ये जो है प्राकृतिक आपदा है, सुखाड़ बाढ़, ध्यान में रखिएगा। भूकंप आदि आदि, सुनामी सब कुछ प्राकृतिक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? वनोन्मूलन, गहन खेती, अति पशुचारण, अधिक सिंचाई। पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो वो मुख्य कारण जो है ना, वो अधिक सिंचाई के कारण भूमि निम्नीकरण हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? मतलब ये कि मानव शरीर में जल कितना प्रतिशत पाया जाता है? पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर। तो हमारे शरीर में जो जल की मात्राएं हैं वो कितना प्रतिशत पाई जाती है? तो पैंसठ प्रतिशत जल पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्न जीवों में कौन केरल भारत में केवल भारत में पाया जाता है? मगरमच्छ, डॉल्फिन, व्हेल, कछुआ। तो ये गंगा डॉल्फिन ही है जो बिल्कुल भारत में ही पाया जाता है, बाकी कहीं और अन्य देशों में नहीं पाया जाता है। तो उसको डॉल्फिन मतलब बी को लॉक करने में कोई आपत्ति नहीं है। बीसवां क्वेश्चन, सीमेंट उद्योग का प्रमुख कच्चा माल क्या है? चूना पत्थर, बॉक्साइट, ग्रेनाइट, लौह अयस्क। तो सीमेंट उद्योग का कच्चा माल क्या होता है? तो कच्चा माल इसका कोई और नहीं होता है बल्कि चूना पत्थर होता है। तो ऑप्शन नंबर ए को यहाँ पे लॉक करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में कौन सी संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभाव को समाप्त करने के लिए हुआ था? द्वितीय युद्ध के बाद क्या हुआ था? तो सार्क, नाटो, ओपेक, यूरोपीय संघ। क्या हुआ था द्वितीय महायुद्ध प्रलय के बाद आर्थिक संकट से बचने के लिए क्या किया गया था? तो वो किया गया था यूरोपीय संघ की स्थापना हुआ था। क्वेश्चन नंबर बाईस है, किसने कहा मुद्रण ईश्वर की दी हुई महानतम देन है और सबसे बड़ा तोहफा है? तोहफा, तोहफा, बिल्कुल Mahatma Gandhi, Martin Luther King, Mahmood पैगंबर, ईसा मसीह। तो ये ईश्वर मुद्रण जो है ईश्वर की दी हुई महानतम देन है, बड़ा तोहफा है, ये कहने वाला और कोई और नहीं है बल्कि मार्टिन लूथर किंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मतदान मतदाता होने की न्यूनतम उम्र क्या है? मतलब आप वोट देने योग्य कब हो जाइएगा? सोलह वर्ष पे, सत्रह, अठारह, उन्नीस। ये बच्चा बच्चा को भी मालूम है कि अठारह वर्ष होने के बाद ही आप वोट दे सकते हैं, अदरवाइज नहीं दे सकते हैं। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर आ गए चौबीस के पास हम लोग आएंगे धीरे धीरे। चलिए थोड़ा सा और स्क्रॉल करके नीचे लेके आ जाते हैं। देखिए चौबीसवां क्वेश्चन आपको दिख जाएगा। क्वेश्चन ये है, थोड़ा सा कम दिखेगा बट पढ़ देंगे हम। भारत में किस प्रकार की शासन प्रणाली है? संघीय और अध्यक्षीय, संघीय और संसदीय, एकात्मक और अध्यक्षीय, एकात्मक और संघीय। तो भारत में कैसी सरकार व्यवस्था है? तो भारत में जो सरकार व्यवस्था है ना, वो बिल्कुल आपके हक में है, बी में, संघीय और संसदीय। नेक्स्ट, भूस्खलन क्या है? प्राकृतिक आपदा, मानवीय आपदा, सामान्य आपदा, इनमें से कोई नहीं। तो भूस्खलन ये सब कुछ अभी कुछ देर पहले हम आपको समझा रहे थे, बता रहे थे कि ये सब कुछ प्राकृतिक आपदा है जो ऑटोमेटिक हो जाए, किसी के करने से ना हो।
छब्बीसवां क्वेश्चन हमारे पास आ गया है, महासागर तल के कंपन का परिणाम क्या है? हिमस्खलन है, चक्रवात है, सुनामी है। तो महासागर के तल में मतलब जमीन नीचे से कंपन का क्या कारण हो सकते हैं? तो कंपन जब भी होगा ना तो ध्यान में दीजिएगा, उसी को कहते हैं सुनामी आएगा। सुनामी आता है सौ फीट, ध्यान में रखिएगा। अब क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे पास सत्ताईसवां, पृथ्वी की सतह पर सर्वप्रथम पहुंचने वाला भूकंप तरंग कौन सी होती है? पी एस एल तो तीन गो होता है, लेकिन पृथ्वी की सतह पर पहुंचने वाला कौन सा होता है, क्या हो सकता है? तो पी एस एल तो तीनों दिया ही है। चलिए आंसर को लॉक कर दीजिए कि क्या हो सकता है। तो बिल्कुल सही है, पी तरंग होता है, प्राइमरी तरंग। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया अट्ठाईसवां, सुनामी का संबंध किससे है? स्थल से, समुद्र से, आसमान से। देखो ये सुनामी वाला तो रटिए जाइएगा, सुनामी जब भी आता है तो नदी में नहीं, तालाब में नहीं, समुद्र में आता है। स्व से सुनामी, स से समुद्र। बिल्कुल कुछ टेक्निकली आपको याद रखने होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, निम्न में कौन सी बात लोकतांत्रिक व्यवस्था को अनुरूप नहीं है? कानून के समक्ष समानता, स्वतंत्रता, निष्पक्ष चुनाव, उत्तरदायी शासन व्यवस्था या बहुसंख्यकों का शासन। तो लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप नहीं है वो क्या नहीं है? तो वो नहीं होने की जो प्रायिकता है ना वो डी है, बहुसंख्यकों का शासन। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टी हमारे सामने आ गया, लोकतंत्र की सफलता किस पर निर्भर करती है? नागरिकों की उदासीनता पर, नागरिकों की गैर कानूनी कार्रवाई पर, नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर, नागरिकों की अपनी जाति के हितों की रक्षा करना। नहीं, बिल्कुल हम सबका विवेकपूर्ण सहभागिता मतलब सी वाला ही ऑप्शन होगा हमारा, दूसरा कुछ नहीं होगा। टोटो के मारिएगा ना तो सही मार दीजिएगा। अब आ जाइए इकतीसवां क्वेश्चन हमारे सामने रहेगा, क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम क्या है? अपने क्षेत्र से लगाव, राष्ट्रहित, राष्ट्रीय एकता, अलगाववाद। क्या हो सकता है? <clears throat> तो वो होने की जो प्रायिकता है वो डी है, अलगाववाद। क्षेत्रवाद में क्या हो सकता है? अलगाववाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयला क्या है? अनवीकरणीय संसाधन है, नवीकरणीय है, जैव संसाधन, इनमें से कोई नहीं। तो कोयला क्या है? तो चलिए, कोयला एक प्रकार का अनवीकरणीय संसाधन है, एक बार खत्म हो जाएगा तो आसानी से मिलने वाला नहीं है। ये आप लोग रट्टा मार चुके होंगे इस प्रकार के क्वेश्चन का कि नवीकरणीय अनवीकरणीय क्या है। अब क्वेश्चन हमारे सामने ये रहेगा तैंतीसवां, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? सत्रह, पंद्रह, उन्नीस और बाईस। कब मनाया जाता है? मार्च में कि अप्रैल में? यही ढूंढना है। क्वेश्चन बड़ी सुंदर है और क्वेश्चन बढ़िया भी है। तो वो पंद्रह मार्च को मनाया जाता है, बिल्कुल सही है। वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं? एक, दो, पाँच, चार। क्या हो सकते हैं वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने होंगे? आपको लॉक करने होंगे, थोड़ा सा फास्ट चलना होगा आपको, तो बिल्कुल चार होता है। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे।
क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे सामने पैंतीसवां, कौन सी सेवा गैर सरकारी है? सैन्य सेवा, वित्त सेवा, मॉल सेवा या रेल सेवा? कौन सी गैर सरकारी, मतलब सरकार नहीं चलाती है फिर भी लोग चलाता है। सैन्य सेवा तो भाई सरकारी सेना है, वित्त सेवा ये भी भारत का है, रेल सेवा ये भी भारत का है, लेकिन मॉल कोई भी खोल सकता है, हम भी आप भी कोई भी मॉल खोल सकता है, तो ये निजी सेवा है, गैर सरकारी। नेक्स्ट, भारत के वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? भारत की वित्तीय राजधानी, भारत की राजधानी वैसे पहले कोलकाता था, बाद में दिल्ली हुआ उन्नीस सौ बारह में, लेकिन वित्तीय राजधानी ना दिल्ली है ना कोलकाता है, जबकि है मुंबई। मतलब आर्थिक राजधानी कौन है? मुंबई है, सपनों का शहर। आ गया हमारे पास सैंतीसवां क्वेश्चन, भारत में कोयले का सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य, मतलब भारत में कोयला का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। कहाँ होता है? कोयलांचल, याद रखिएगा कोयलांचल कहाँ है। तो वो चलिए लॉक कर देते हैं बी को, झारखंड। बिल्कुल ये लालू जी की गलत गलत नीतियों के वजह से हम लोग के पास ये चीज़ नहीं बचा, झारखंड में ये सभी चीज़ें चली गई, क्योंकि वहाँ पे क्या चलता है, आदिवासी संथाल चलते हैं, भील चलते हैं, और यहाँ पे यादव जी चलते हैं, और मतलब बस जातिवाद की राजनीति इधर है उधर नहीं है। तो यही कारण है कि हम लोग आज भी बीमारू राज्य के नाम से जाने जाते हैं। भारत का प्रथम लौह इस्पात उत्पादक उद्योग कौन है? भारतीय लौह और इस्पात कंपनी, टाटा लौह और इस्पात कंपनी, बोकारो स्टील कंपनी या विश्वेश्वरैया लौह इस्पात कंपनी। तो भारत का लौह इस्पात उत्पादक उद्योग कौन सा है? आप लोग को कई बार लिखा चुके हैं और आज भी आप लोग ध्यान दिए होंगे, टाटा लौह इस्पात कंपनी है जिसको टी I S C O के नाम से जाना जाता है। अब आ जाइए क्वेश्चन ये भी है, स्वर्णिम चतुर्भुज किससे संबंधित है? रेलवे से है, सड़क मार्ग से है, जल मार्ग से है, वायु मार्ग से है। देख रहे हैं ना, बिल्कुल राजधानी को मेंटेन करके रखिएगा, आपका भला ही होगा, कुछ अनहित नहीं होगा। तो सड़क मार्ग को क्या स्वर्णिम मार्ग कहा जाता है, क्योंकि सरल मार्ग है। गंडक परियोजना कहाँ है, ये भी आपने मिलाइए ना, बिल्कुल बेतिया में, वाल्मीकि नगर, मोतिहारी, छपरा, सब प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बाबू, रट्टा मार जरूरी है। तो वो कहाँ है? वाल्मीकि नगर, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे यहाँ पे। अब आ जाइए, हिंद चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? हिंद चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? तो वो थे इंग्लैंड, फ्रांसीसी, पुर्तगाली, डच। कौन थे हिंद चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी? बिल्कुल रट्टा मार क्वेश्चन है, रट भी गए होंगे, पुर्तगाली है, कोई और नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है बयालीसवां, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ था? उन्नीस बीस, उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ बयालीस। कब हुआ था? Exactly you have to know then answer the question. और वो कब शुरू हुआ था? चलिए बिल्कुल सही लॉक कर देते हैं उन्नीस सौ तीस में। ऑप्शन नंबर किसको? बी को लॉक कर दिए हम यहाँ पे, बी को मिला लीजिएगा। अब आ जाइए क्वेश्चन हमारे सामने आ जाएगा तैतालीसवां। कौन नंबर क्वेश्चन आएगा हमारे सामने? तैतालीसवां। तैतालीसवां क्वेश्चन आ गया है हमारे सामने।
राउरकेला लौह इस्पात कहाँ है? राउरकेला, केकर केला? राउरकेला उड़ीसा में है, झारखंड में है, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल। हम जानते हैं कि राउरकेला कहाँ है, तो उड़ीसा में है, आप लोग भी जानते हैं। जो आज़ादी के बाद इसको स्थापित किया गया था सोवियत संघ रूस के द्वारा। सामंती व्यवस्था में हटकर किस प्रकार की सहकारी व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ी है? प्रगतिशील प्रवृत्ति, आक्रामक प्रवृत्ति, रूढ़िवादी प्रकृति, शोषणकारी प्रवृत्ति। सामंत व्यवस्था के अनुरूप क्या बढ़ा पला है? तो वो है प्रगतिशील प्रवृत्ति। बिल्कुल सही वाला करेक्ट जवाब है। <clears throat> अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर आगे हमारे सामने पैंतालीस, दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने वाली संस्था को क्या कहते हैं? कृषक महाजन, भूमि विकास बैंक, प्राथमिक कृषि साख समिति, इनमें से कोई नहीं। क्या हो सकता है प्यारो सही वाला जवाब? तो बिल्कुल भूमि विकास बैंक के नाम से जाना जाता है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर छियालीस हमारे सामने आ गया, आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र कौन सा है? मतलब भारत की अर्थव्यवस्था तीन क्षेत्रों में बटा हुआ है, तो तीसरा क्षेत्र कौन आता है? प्राथमिक तो कृषि है, लेकिन तीसरा कौन है? चलिए लॉक कर देते हैं, तो ऑप्शन नंबर सेवा क्षेत्र चला जाता है, क्योंकि पहला कृषि है, दूसरा उद्योग उद्योग है, तीसरा हमारा सेवा क्षेत्र है। तीन क्षेत्रों में भारत की अर्थव्यवस्था बटी हुई है। नई आर्थिक नीति किससे संबंधित है? उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, इनमें से सभी। नई आर्थिक नीति किससे सम्मिलित किया गया, किसमें शामिल किया गया है? तो बिल्कुल चलिए लॉक कर देते हैं डी वाले को, सभी देख करके सभी को मार ही दीजिएगा, नब्बे परसेंट सही होता है। आखिरी क्वेश्चन आज के सेट का, बिल्कुल आप लोग मजा लिए होंगे। उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना है? मतलब आप कोई भी सामान खरीदे हैं और वो गलत चीज़ मिल गया है आपको, तो आप जाकर उपभोक्ता कंज्यूमर केस कर सकते हैं। तो कै रुपया आजकल फॉर्म का दाम हो चुका है? पचास रुपया, दस रुपया, सत्तर रुपया, दस रुपया, इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल आप जा करके एक रुपया में केस कर सकते हैं, एक रुपया, जो कि ऑप्शन किसी में भी नहीं है, एक रुपया में इसका केस हो जाता है। कहीं से भी कोई भी सामान अगर गलत खराब है तो बिल्कुल उपभोक्ता में शिकायत किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर के आज की सेवा बस यही। हम चाहेंगे कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे कल वाले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।